आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है अनूपपुर zile ki chitthi। आलेख अजीत मिश्रा, वाचक स्वर प्रशान्त सेंगर। प्रदेश के अनूपपुर जिले में इन दिनों चारों तरफ भक्ति और हर्षोल्लास का माहौल है। नौ दिनों से चल रहे शक्ति की आराधना के पर्व नवरात्रि का आज आठवां दिन है और जिले भर में महाअष्टमी पर जगह जगह देवी महागौरी की पूजा आराधना के साथ साथ कन्याओं को भोजन भी कराया जा रहा है। कोरोना से बचाव के निर्देशों का पालन करते हुए मंदिरों और झांकी स्थलों पर भी महागौरी की पूजा की जा रही है। नौ दिनों तक व्रत उपवास रखने वाले कई श्रद्धालु आज कन्या भोज के बाद अपना व्रत भी खोलेंगे। जिले में इस अवसर पर यहाँ के बूढ़ी माई मंदिर में ज्वारा बोए गए और मनोकामना ज्योति कलश प्रज्वलित किए गए, जहाँ हर रोज बड़ी संख्या में माता स्वरूपा के दर्शन को श्रद्धालु पहुँच रहे हैं। अनूपपुर में विधानसभा उपनिर्वाचन की प्रक्रिया शांतिपूर्ण, व्यवस्थित और निष्पक्ष रूप से संपन्न कराने के लिए कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी के निर्देशन में सतत रूप से कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। रिटर्निंग अधिकारी कार्यालय से प्राप्त जानकारी के अनुसार नाम निर्देशन वापसी की अवधि पूर्ण होने के बाद विधानसभा क्षेत्र सत्यासी अनूपपुर में उपनिर्वाचन के लिए बारह उम्मीदवार हैं। निर्वाचन शाखा से जो जानकारी मिली है उसके अनुसार विधानसभा उपनिर्वाचन 2020 के लिए इस विधानसभा क्षेत्र में कुल एक लाख सत्तर हजार तीन सौ बानवे मतदाता हैं। इनमें से पुरुष मतदाताओं की संख्या सत्यासी हजार तीन सौ चौबीस और महिला मतदाताओं की संख्या तेरासी हजार चौंसठ है। वहीं थर्ड जेंडर मतदाताओं की संख्या चार है। मतदाता जागरूकता अभियान के तहत अनूपपुर जिला मुख्यालय के बस स्टैंड पर एक विशेष वोटर सेल्फी पॉइंट बनाया गया है, जिसमें मतदाता मेरा वोट मेरा अधिकार तथा वोट हमारा है अनमोल, कभी न लेंगे इसका मोल, ऐसे विशेष स्लोगन अपने परिचितों को सेल्फी के साथ शेयर कर रहे हैं। साथ ही लोगों द्वारा मतदान तिथि तीन नवंबर 2020 को अपने मताधिकार का प्रयोग कर लोकतंत्र में सशक्त भूमिका निर्वहन करने की अपील भी की जा रही है। निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार 80 वर्ष से अधिक उम्र के दिव्यांग और कोविड संक्रमित मतदाताओं के लिए पोस्टल बैलेट के माध्यम से भी मतदान की सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। विधानसभा क्षेत्र सत्यासी अनूपपुर के लिए कुल तेरह सौ अस्सी चिन्हित श्रेणी के मतदाताओं द्वारा फॉर्म बारह डी में आवेदन प्रस्तुत किए गए हैं और उन्हें डाक मतपत्र भी जारी किए गए हैं। इनमें से 80 वर्ष से अधिक उम्र के पाँच सौ चौरासी मतदाता हैं, जबकि दिव्यांग श्रेणी के 770 और कोविड मरीज श्रेणी के 26 मतदाता हैं। जिले में कल से चलित मतदान दल द्वारा घर घर जाकर डाक मतपत्र सुविधा के माध्यम से मतदान कराए जाना भी प्रारंभ कर दिया गया है। ये प्रक्रिया मतदान दिवस के एक दिन पूर्व यानी 2 नवंबर तक पूर्ण कर ली जाएगी। विधानसभा क्षेत्र अनूपपुर जिले के लिए उनसठ चलित मतदान दलों का भी गठन किया गया है। उल्लेखनीय है कि इस पूरी प्रक्रिया की गोपनीयता सुनिश्चित करने के लिए वीडियोग्राफी भी की जा रही है। विधानसभा उपनिर्वाचन में मतदाताओं को भयमुक्त वातावरण उपलब्ध कराने के लिए कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी साथ ही पुलिस अधीक्षक के मार्गदर्शन में सतत रूप से पुलिस बल और निगरानी दल द्वारा कार्रवाइयां की जा रही हैं।
जिले में स्थानीय थाना प्रभारियों के नेतृत्व में पुलिस बल और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल द्वारा फ्लैग मार्च किया गया है। कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी ने विधानसभा क्षेत्र में उपनिर्वाचन को ध्यान में रखते हुए मतदाताओं से टेलीफोन के माध्यम से संवाद किया है और मतदाताओं को आश्वस्त किया है कि किसी भी मतदाता को घबराने की अथवा डरने की जरूरत नहीं है। प्रत्येक मतदाता को भयमुक्त वातावरण उपलब्ध कराने के लिए जिला प्रशासन प्रतिबद्ध है। विधानसभा उपनिर्वाचन के लिए निर्वाचन व्यय लेखों की द्वितीय और तृतीय निरीक्षण की तिथियों में संशोधन किया गया है। अब निर्वाचन व्यय लेखों का द्वितीय और तृतीय निरीक्षण 27 और 31 अक्टूबर को किया जाएगा। अपर कलेक्टर और उप जिला निर्वाचन अधिकारी ने बताया है कि विधानसभा उप निर्वाचन 2020 विधानसभा क्षेत्र सत्तासी अनूपपुर के तहत क्रिटिकल मतदान केंद्रों के लिए चिन्हित अट्ठासी माइक्रो ऑब्जर्वर को प्रेक्षक की उपस्थिति में मास्टर ट्रेनर द्वारा द्वितीय प्रशिक्षण आज दोपहर 12 बजे से 2 बजे तक जिला पंचायत अनूपपुर के सभागार में दिया जाएगा। देश के साथ साथ अनूपपुर जिले में भी कोरोना का प्रकोप धीरे धीरे कम हो रहा है। प्रतिदिन यहां औसत 10 से 20 नए मरीज मिल रहे हैं, जबकि कुछ दिन पहले यहां ये संख्या 70 से 75 मरीजों की थी। उल्लेखनीय है कि अब तक प्राप्त कोरोना जांच रिपोर्टों में से जिले में 1530 व्यक्ति कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। वर्तमान में एक्टिव कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या यहां पर महज एक सौ इक्यावन है। जिले में अब तक 21,420 सैंपल कोरोना जांच के लिए भेजे जा चुके हैं। इसके साथ ही जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।